नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, स्वागत है आपका चैनल पर। मोस्ट वेलकम प्यारे विद्यार्थियों। प्यारे स्टूडेंट, आज हम इस क्लास में जीके से रिलेटेड क्वेश्चन विथ आंसर के साथ में पढ़ेंगे, ठीक है। इसमें हम जीके जीएस के टॉप सिक्सटी क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है। मतलब जो आपका ये वीडियो है थोड़ा सा लॉन्ग होने वाला है क्योंकि इसमें हम साठ क्वेश्चन कवर करेंगे, तो पेशेंस के साथ इस वीडियो को लास्ट मोमेंट तक जरूर देखें, ठीक है। क्वेश्चन विद आंसर मतलब कि मैं आपको क्वेश्चन और आंसर दोनों चीज़ें प्रोवाइड करवाऊंगा और ये पूरा वीडियो हिंदी में रहेगा। बस चेंजेस इतना है कि समझाते वक्त मैं इंग्लिश का भी प्रयोग करूंगा, तो अगर आप इंग्लिश मीडियम से भी देख रहे हैं तो कोई किसी प्रकार का इश्यू नहीं है। लेकिन अगर आप पर्टिकुलर इंग्लिश पर टॉप इंग्लिश लैंग्वेज में अगर आप वीडियो चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, ताकि हम जल्द से जल्द इंग्लिश में भी आपकी मांग को फुलफिल कर सकें, ठीक है। बढ़ते हैं आज की क्लास की तरफ और ये रहा आपकी स्क्रीन पर आज की क्लास का पहला क्वेश्चन। क्वेश्चन है आपके सामने, सत्यार्थ प्रकाश की रचना किसने की थी? सत्यार्थ प्रकाश की रचना किसने की थी? किसने करी थी? स्वामी दयानंद सरस्वती ने। सत्यार्थ प्रकाश है उसकी रचना स्वामी दयानंद सरस्वती ने करी थी। प्यारे विद्यार्थियों, अगर आप इन क्वेश्चन में आंसर के साथ साथ में अगर आप इन ऑब्जेक्टिव टाइप चाहते हैं, option wise A B C D, तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। अगर आपकी कमेंट अत्यधिक आती है तो हम इन क्वेश्चन के साथ में आपको पर्टिकुलर एजेटिक एग्ज़ाम के पैटर्न पर आधारित ऑप्शन भी मतलब आपको इसमें हम देने लग जाएंगे, ठीक है। बढ़ते हैं सेकंड क्वेश्चन की तरफ। उत्तरी ध्रुव पर पहुंचने वाला विश्व का प्रथम व्यक्ति कौन था? मतलब जो अपना उत्तरी ध्रुव है ना, उस पर पहुंचने वाला विश्व का, एक कहाँ की बात हो रही है, सारे संसार की, WORLD की, ठीक है। तो ये आपको WORLD GK बन गया, ठीक है, WORLD GK. कौन था प्रथम व्यक्ति? तो वो था रॉबर्ट पियरी। रॉबर्ट पियरी प्रथम व्यक्ति था। अब आपको एक और इस क्वेश्चन में एक और क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि जो रॉबर्ट पियरी थे वो कहाँ के थे? तो वो थे संयुक्त राज्य अमेरिका, ठीक है, यूनाइटेड नेशन अमेरिका। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है आपका नेक्स्ट, किस मौलिक अधिकार को चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा हटा दिया गया था?
तो संपत्ति का अधिकार, ठीक है, संपत्ति के अधिकार मौलिक के द्वारा चौवालीस संविधान संशोधन द्वारा हटा दिया गया था। कागज का आविष्कार करने वाला देश का नाम क्या है? मतलब जो कागज है ना जिस पर अपन लिखते हैं, ठीक है, उसका आविष्कार सबसे पहले किसने किया था? चीन ने। कागज का आविष्कार करने वाला सबसे पहला देश था आपका चीन, ठीक है, चाइना। संस्कृत व्याकरण का जनक किसे कहा जाता है? महर्षि पाणिनि को। मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन, और आप सभी को ये आता भी होगा। संस्कृत व्याकरण का महाजनक महर्षि पाणिनि को कहा जाता है। भारतीय संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? मतलब जो स्वतंत्रता के पहले की बात है, भारतीय संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, ठीक है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर उस समिति के पहले अध्यक्ष थे। कौन सी समिति? प्रारूप समिति, ये भी आपको याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का सबसे गहरा गर्त कौन सा है? तो मेरियाना का गर्त, जो कि कहाँ पर है? प्रशांत महासागर में, ठीक है। भारतीय थल सेना के प्रथम भारतीय सेनाध्यक्ष कौन थे? जो अपनी थल सेना है ना, जिसको नेवी बोलते हो, है ना, उसके सेनाध्यक्ष कौन थे? तो general K M Cariappa, general K M Cariappa, ठीक है, जनरल के एम करियप्पा। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इतिहास का जनक किसे कहा जाता है? हेरोडोटस। उम्मीद करता हूँ आपको आता भी होगा। Most IMP question, upcoming exam से रिलेटेड, छाप लीजिए। कैलकुलेटर का आविष्कार किसने किया? पास्कल ने, ठीक है। ये एक इकाई का नाम भी होता है, मतलब पास्कल साइंटिस्ट थे, वैज्ञानिक, उन्होंने इसका आविष्कार किया, उन्हीं के नाम पर रखा, ठीक है, पास्कल उनका पूरा नाम था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्यारे स्टूडेंट, ये वीडियो सभी एग्ज़ाम से रिलेटेड है और सभी एग्ज़ाम को मद्देनज़र रखते हुए ही बनाया जा रहा है। मतलब कि ऐसा कुछ है कि जीके का पोर्शन आपको जिस भी एग्ज़ाम में पूछा जाता है, वो चाहे एमपी का हो, चाहे एमपी से आउट का हो, जो भी एग्ज़ाम हो, जहाँ से आपको जीके के मल्टीपल एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन, ठीक है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आते हैं, आपके लिए ये वीडियो बहुत यूज़फुल है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन।
राष्ट्रपति पद के चुनाव के लिए निर्वाचक मंडल में कौन-कौन शामिल होता है? कौन-कौन होता है? राज्यसभा, लोकसभा और राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। ठीक है, जो राष्ट्रपति चुनाव होता है, जैसे कि अपने इधर मान लो विधानसभा का एमएलए का चुनाव हुआ, ठीक है, तो इसमें सब अपन वोट देते हैं, लेकिन क्या राष्ट्रपति के में देते हैं क्या? नहीं देते हैं। तो उसके में कौन-कौन देते हैं? आपके दिमाग में ऐसा क्वेश्चन आना चाहिए। तो राज्यसभा, लोकसभा और राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य वोट देते हैं, तब जाके अपना राष्ट्रपति प्रेसिडेंट बनता है। अपने देश का पहला नागरिक कौन होता है? पहला नागरिक भी कौन होता है अपने देश का? राष्ट्रपति। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्वालियर के किले का निर्माण किस शासक ने करवाया था? सूरज सेन ने। जो ग्वालियर का किला है उसका निर्माण सूरज सेन नामक शासक ने करवाया था। ईमेल का आविष्कार किसने किया? वी एस शिवा अय्यादुरई, मतलब कि ये भारतीय अमेरिकी हैं, ठीक है, भारतीय है लेकिन ये जाकर अमेरिका में रहने लग गए थे और इन्होंने ईमेल का आविष्कार किया। कौन थे? वी एस शिवा अय्यादुरई, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंध महाद्वीप किस महाद्वीप को कहा जाता है? अफ्रीका महाद्वीप। अंध मतलब अंधा, ठीक है, तो अंधा महाद्वीप किस महाद्वीप को कहा जाता है? तो अंधा महाद्वीप जो अपना अफ्रीका का महाद्वीप है, ठीक है, अफ्रीका का महाद्वीप है, उसको अंध महाद्वीप कहा जाता है। कंप्यूटर को हिंदी में क्या कहते हैं? संगणक, ठीक है, क्योंकि ये विभिन्न प्रकार की गणना करता है इसलिए इसको संगणक कहते हैं और इंग्लिश में कंप्यूटर कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व की सबसे लंबी पर्वत माला कौन सी है? एंडीज पर्वतमाला। बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है, लेकिन छोटा पैक बड़ा धमाका जिस तरीके से होता है ना, उसी तरीके का ये क्वेश्चन है। है बहुत छोटा, बहुत आसान, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मतलब ये रिपीटेड क्वेश्चन है, हर एग्जाम में आपको देखने को कहीं ना कहीं अवश्य मिलेगा, खासकर एमपी के एग्जाम में। बाकी अगर ओवरऑल देखें आप तो ये WORLD का जीके है, ठीक है, मतलब कि साफ शब्दों में कहूँ तो यूपीएससी का क्वेश्चन है ये, भारत का सबसे टफेस्ट एग्जाम। वैसे टफेस्ट कुछ नहीं होता, आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए बता दूं। कौन सी जल संधि उत्तरी अमेरिका महाद्वीप को एशिया महाद्वीप से अलग करती? बेरिंग जल संधि। बेरिंग जल संधि एक ऐसी जल संधि है जो उत्तरी अमेरिका महाद्वीप को एशिया महाद्वीप से अलग करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रूस की संसद का क्या नाम है? ड्यूमा, ठीक है, जो रूस की संसद है उसका नाम है ड्यूमा।
बंगाल का विभाजन कब और किसके द्वारा किया गया? दो क्वेश्चन है, एक तो कब मतलब सन, और किसके द्वारा किया गया? तो 1905 में किया गया था, 1905 ईस्वी में किया गया था। किसके द्वारा? गवर्नर लॉर्ड कर्जन द्वारा। 1905 में गवर्नर लॉर्ड कर्जन द्वारा बंगाल विभाजन किया गया था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना कब हुई? कब हुई थी? 1 अप्रैल 1935। ये डेट से रिलेटेड क्वेश्चन है, आपको इसको याद रखना। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है, RBI. Reserve bank of India की स्थापना कब हुई? 1 अप्रैल 1935, 1935। भारत की प्रस्तावना की भाषा किस देश के संविधान से ली गई है? ऑस्ट्रेलिया। मतलब जो भारत का प्रस्तावना की भाषा है ना, वो किस देश से ली गई? तो ऑस्ट्रेलिया। आपको पता ही है कि जो अपना संविधान बना वो अपन ने बहुत सारे देशों से कुछ ना कुछ लिया है, जैसे न्यूजीलैंड से लिया, इंग्लैंड से लिया है, अफ्रीका से लिया, ऑस्ट्रेलिया से लिया है, ठीक है। तो ऑस्ट्रेलिया से हमने क्या लिया? भाषा, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये रहा स्क्रीन पर आपका अगला क्वेश्चन। मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है? तो बड़ी हड्डी कौन सी? फीमर। मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी फीमर है। कहाँ पे पाई जाती है? जांघ में, ठीक है। तो जांघ की हड्डी है फीमर, ये मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डियां हैं। महात्मा गांधी ने भारत में सत्याग्रह का प्रथम प्रयोग कहाँ किया? चंपारण, बिहार। मतलब जो महात्मा गांधी है, आपको पता है वो शांति प्रिय थे, समझाने का काम इनका अधिक था, तो सत्याग्रह से ये लोगों को जागरूक बना रहे थे। तो जो इन्होंने पहला प्रयोग किया, तो चलो कुछ करके देखते हैं, तो कहाँ किया था इन्होंने? चंपारण, बिहार में। चंपारण एक जगह है बिहार में, वहाँ से इन्होंने शुरुआत करी थी। इसके बाद से ये रुके नहीं, बढ़ते गए। प्यारे विद्यार्थियों, अगर आप किसी पर्टिकुलर टॉपिक सब्जेक्ट पर सीरियल बाय सीरियल लेक्चर चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। हमारी टीम के द्वारा आपकी हर एक यथासंभव मदद की जाएगी, जिससे आप आसानी से सरकारी नौकरी का जो आपका सपना है वो साकार कर सकें, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। लोकटक झील कहाँ स्थित है? तो मणिपुर में। मणिपुर राज्य में लोकटक झील स्थित है। पंजाब केसरी के नाम से किसे जाना जाता है? लाला लाजपत राय। लाला लाजपत राय को पंजाब केसरी के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन, भारत और श्रीलंका के बीच कौन सी खाड़ी स्थित है? मन्नार की खाड़ी। भारत और श्रीलंका के बीच कौन सी खाड़ी स्थित है? तो कौन सी खाड़ी है? मन्नार की खाड़ी। पंपास घास का मैदान कहाँ स्थित है? अर्जेंटीना में। पंपास घास का मैदान अर्जेंटीना में स्थित है, ठीक है।
अर्जेंटीना में स्थित है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। डायनामाइट का आविष्कार किसने किया था? अल्फ्रेड नोबल ने। अल्फ्रेड नोबल साइंटिस्ट है, उन्होंने डायनामाइट का आविष्कार किया था। लिपुलेख दर्रा कहाँ स्थित है? तो लिपुलेख दर्रा उत्तराखंड में स्थित है, ठीक है। जो लिपुलेख दर्रा है उत्तराखंड राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन, अवंती महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? तो अवंती महाजनपद की राजधानी उज्जैन महिष्मती में थी। एटीएम का आविष्कार किसने किया था? तो एटीएम का आविष्कार जॉन शेफर्ड बेरन ने किया था। अब एटीएम का फुल फॉर्म क्या है? ऑटोमेटिक टेलर मशीन, ठीक है। एटीएम का फुल फॉर्म क्या है? ए से ऑटोमेटिक, टी से टेलर और एम से मशीन, ठीक है। ऐसे ही मैं क्वेश्चन आंसर के साथ में आपको छोटी-छोटी एक्स्ट्रा चीज़ें भी बताता जाता हूँ, तो आप या तो उनको नोट कर सकते हैं या फिर वीडियो को मैं सुनते समय ही पोस्ट कर कर रिमाइंड कर सकते हैं, रिकॉल कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर कौन थे? ऋषभदेव। जो ऋषभदेव थे वो जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर थे। लाई हरोबा किस राज्य का लोक नृत्य है? मणिपुर। लाई हरोबा किस राज्य का, ठीक है, किस राज्य का लोक नृत्य है? क्या है लोक नृत्य? मणिपुर। मणिपुर राज्य का लाई हरोबा लोक नृत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वेदों की ओर लोटो का नारा किसने दिया था? दयानंद सरस्वती ने। दयानंद सरस्वती ने कौन सा नारा दिया था? वेदों की ओर लोटो। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोशिका का पावर हाउस किसे कहा जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? यहाँ पे अधिक से अधिक कोशिकाएं पाई जाती हैं। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, साइमन कमीशन का भारत में आगमन कब हुआ? साइमन कमीशन कौन थे? अंग्रेज। इनका भारत में आगमन कब हुआ? तीन फरवरी 1928, ठीक है, थ्री फरवरी 1928 को किसका आगमन हुआ भारत में? साइमन कमीशन का। मिस यूनिवर्स बनने वाली भारत की पहली महिला कौन है? सुष्मिता सेन। ये मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, छाप लो इसको, एकदम रट डालो ऐसा समझो, ठीक है। मिस यूनिवर्स बनने वाली भारत की पहली महिला सुष्मिता सेन। ये क्वेश्चन आपका किसका हो गया? इंडिया जीके का, लेकिन ये आपको वर्ल्ड के जीके में भी पूछा जा सकता है।
अगला क्वेश्चन, प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? तो प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी गोदावरी नदी। गोदावरी नदी प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी है। ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है? तो साहित्य। साहित्य के क्षेत्र में आपको ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया जाता है। अगला क्वेश्चन, हड़प्पा सभ्यता की खोज किसने की थी? दयाराम साहनी ने। छाप लो इसको, एकदम रट लो। हड़प्पा सभ्यता की खोज दयाराम साहनी ने की थी। नाथुला दर्रा कहाँ स्थित है? सिक्किम। कहाँ पर स्थित है नाथुला दर्रा? सिक्किम में, ठीक है। सिक्किम राज्य में नाथुला दर्रा स्थित है। अगला क्वेश्चन, सत्रह सौ बयासी ईस्वी में सालबाई की संधि किनके मध्य हुई थी? तो महादजी सिंधिया और अंग्रेजों के मध्य। महादजी सिंधिया और अंग्रेजों के मध्य सालबाई की संधि हुई थी, ठीक है। दो गुटों के बीच में हुई थी, वर्सेस किसमें हुई थी? महा महादजी सिंधिया और अंग्रेजों के मध्य। मलेरिया की दवा कुनिन किस पौधे से प्राप्त होती? सिनकोना। अब यहाँ पे आपको क्वेश्चन में भी एक आंसर दे दिया उन्होंने, उसके बाद फिर पूछा है कैसे। आपको ये चीज़ें देखने की आदत डालना पड़ेगा। आपको इतना डीपली जाना है, इतना डीपली जाना है कि वहाँ से कैसे ही क्वेश्चन क्यों ना बना दे, आप तुरंत पकड़ पाओ, ठीक है। जैसे कि इसमें क्या है, मलेरिया की दवा कुनिन नाम दे दिया ना कि मलेरिया जब रोग होता है तो जो दवा दी जाती है उसका नाम कुनिन दे दिया इन्होंने। फिर इन्होंने अगला क्वेश्चन क्या पूछ लिया कि ये किस पौधे से प्राप्त होती है, तो सिनकोना पौधे से प्राप्त होती है। तो आपको यहाँ से दवा का नाम रखना, किस रोग के निवारण के लिए, तो मलेरिया, और कौन से पौधे से, तो सिनकोना। जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? उत्तराखंड। उत्तराखंड में जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान स्थापित है। साहित्य अकादमी नई दिल्ली की स्थापना कब हुई? 1954 ईस्वी। उन्नीस सौ चौवन में साहित्य अकादमी की शुरुआत हुई थी। कहाँ? नई दिल्ली। तो वेयर का आपका आंसर है नई दिल्ली और वेन का आपका आंसर है 1954। अगला क्वेश्चन, पाक जल डमरू मध्य कहाँ स्थित है? भारत और श्रीलंका के मध्य। भारत और श्रीलंका के मध्य पाक जल डमरू मध्य स्थित है। सोमनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? गुजरात में। जो सोमनाथ मंदिर है वो कहाँ पर स्थित है? गुजरात राज्य में। अगला क्वेश्चन, भारतीय मौसम विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है? नई दिल्ली, ठीक है, न्यू दिल्ली। भारतीय मौसम विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है? नई दिल्ली में।
अयोध्या किस नदी के किनारे स्थित है? सरयू नदी, ये आपको याद रखना। जो अयोध्या है वो सरयू नदी के किनारे स्थित है। अगला क्वेश्चन, आइसोहेलन किससे संबंधित है? समान लवणता। जो आइसोहेलन है वो आपका समान लवणता से संबंधित है। शक्तिशाली किसका समाधि स्थल है? इंदिरा गांधी का। शक्तिशाली इंदिरा गांधी का समाधि स्थल है। प्यारे विद्यार्थियों, कंटेंट पसंद आता है, वीडियो हेल्पफुल लगती है तो आप इस वीडियो को शेयर अवश्य करें, लाइक करें, उसके साथ में आप चैनल को सब्सक्राइब भी करें और बेल आइकन भी प्रेस कर लें, ठीक है, घंटी भी बजा ले ताकि सबसे पहले जैसे ही वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आप अपनी पढ़ाई में चार चांद लगा सकते हैं। क्योंकि जो चीज़ आपको समय से पहले मिल रही होती है तो आप बिल्कुल औरों से आगे हो जाते हो ना कई गुना, तो कब हो गए तब आप एकदम सीरियस हो जाएंगे पढ़ाई के प्रति, कंटिन्यू करेंगे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। गुप्त वंश के संस्थापक कौन थे? श्री गुप्त। गुप्त वंश के संस्थापक श्री गुप्त थे। बांग्लादेश में गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों की संयुक्त धारा को क्या कहा जाता है? मेघना नदी। एक बार फिर पढ़ो इस क्वेश्चन को। बांग्लादेश में गंगा और ब्रह्मपुत्र दो नदियां, गंगा और ब्रह्मपुत्र की संयुक्त धारा, मान लो कि ये गंगा नदी, ये ब्रह्मपुत्र है, ठीक है, इससे पानी आ रहा, तो ये संयुक्त धारा हो गई ना, यहाँ पे मिल गई, संयुक्त मतलब एक जगह, तो ये मिल गई। इस धारा को क्या कहते हैं? मेघना नदी, ठीक है, क्या कहते हैं? मेघना नदी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों को किस देश के संविधान से लिया गया? आयरलैंड। अभी आपको वीडियो के शुरुआत में बताया था मैंने कि हमारा संविधान विभिन्न देशों की सहायता से बना हुआ, हमने कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ लिया है। तो आयरलैंड से हमने क्या लिया? राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत। बलवंत राय मेहता समिति किससे संबंधित है? पंचायती राज्य मेहता, पंचायती राज्य व्यवस्था से। बलवंत राय मेहता समिति पंचायती राज्य व्यवस्था से संबंधित है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और आज की क्लास का अंतिम क्वेश्चन, जापान की संसद का नाम क्या है? तो जापान की संसद का नाम है डाइट, ठीक है, ये वाली डाइट नहीं जो आप लेते हो, ये जापान की संसद का नाम है। तो जापान की संसद का नाम क्या हो जाएगा? Diet. Thank you so much for watching this video. प्यारे स्टूडेंट, आज की क्लास को यहीं पर छोड़ते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा। अपना ध्यान रखिए और अच्छे से पढ़ते रहिए। Take care, bye bye, tata.